ट्राइडेंट ग्रुप को डिस्कस करेंगे आज। लगातार तीसरे दिन ट्राइडेंट ग्रुप में लोअर सर्किट लग रखा है, तो क्या करना है क्या नहीं करना है, आपके सारे क्वेश्चंस होंगे आपके दिमाग में, उन सारे क्वेश्चनों के आंसर देने की कोशिश करूंगा। तो वीडियो लास्ट तक देख लेना तो आपके सारे डाउट दूर हो जाएंगे। और बाकी चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। बाकी सबसे पहले बात कर लेते हैं ओवरव्यू की। तो टेक्सटाइल सेक्टर और पेपर सेक्टर, इन दो सेक्टर में काम करती है कंपनी। लार्जेस्ट प्लेयर है in terms of territorial capacity and one of the largest player in home textiles space in India और one of the leading business group है विद इंटरेस्ट इन टेक्सटाइल और highest operating margin among key listed players हैं इन इंडिया पेपर वाले सेक्टर में भी। तो ये चीज़ें आप देख सकते हो। और ये चीज़ें हैं bath and bed line in yarn और पेपर, इन, इन तीन चीज़ों में ये काम करती हैं। और अगर बात करें इनके पीर्स की तो एक Alok इंडस्ट्री आती है। और बाकी अगर देखोगे तो पीएलआई स्कीम अभी टेक्सटाइल सेक्टर के लिए गवर्नमेंट ने, मोदी गवर्नमेंट ने अनाउंस की थी, उसका भी काफ़ी बेनिफिट मिलता है इनको ट्राइडेंट को। स्टॉक लगातार भागा था तो उसकी वजह से वेरी एक्सपेंसिव आपको दिखेगा। अगर वैल्यू अगर आप देखोगे वैल्यूएशन के हिसाब से तो यहाँ पर वेरी एक्सपेंसिव आपको मिलेगा। तो जो चीज़ दिखती है चार्ट पे वो मैं आपको बता रहा हूँ, वेरी एक्सपेंसिव है स्टॉक। और इसके अलावा रिटर्न देखोगे तो रिटर्न काफ़ी बढ़िया है स्टॉक के। अगर आप देखोगे पाँच साल में सात सौ अट्ठानवे परसेंट के रिटर्न है और वही सेंसेक्स ने एक सौ चौदह परसेंट के रिटर्न दिए। तो पाँच साल में आपके एक लाख रुपये को बना दिया है आठ लाख अट्ठानवे हज़ार, मतलब लगभग नौ लाख रुपये बना दिया है पाँच साल के भीतर। और दस साल में चार हज़ार सात सौ तिहत्तर परसेंट के रिटर्न है आपके एक लाख को बना दिया है भाई कितना, पचास सैंतालीस, अड़तालीस लाख, अड़तालीस लाख के आसपास बना दिया है विद इन टेन ईयर में। तो काफ़ी बढ़िया रिटर्न है, परफॉर्मेंस भी अच्छी रही है। ऐसा नहीं है कुछ कंपनियां होती हैं पेनी स्टॉक जहां पे परफॉर्मेंस कंपनी की अच्छी नहीं होती है, कंपनी लगातार लॉसेस बुक कर रही होती है लेकिन फिर भी लगातार स्टॉक्स में अपर सर्किट लगते रहते हैं। तो वहाँ पर दिक्कतें हो जाती हैं कि भाई कभी भी लोअर सर्किट लगने चालू हो गए तो वो कभी ख़त्म ही नहीं होते हैं। लेकिन यहाँ पर परफॉर्मेंस भी काफ़ी अच्छी है कंपनी की, ऑल्दो थोड़ा सा ओवर वैल्यूएशन था तो यहाँ से प्रॉफिट बुकिंग तो आनी थी। ऐसा कोई भी स्टॉक नहीं है पूरे stock market में जो लगातार भागता ही रहे, कभी गिरे ना, तो गिरावट आती है। स्टॉक फेसेस में चलते हैं, आपको पता है। अगर भागते हैं तो उसके बाद गिरते भी हैं, कंसोलिडेशन में होता है। तो तीन फेस होते हैं स्टॉक के अंदर। अगर एक साल के अंदर देखोगे तो उसमें आ, हो सकता है चार महीने भागे, हो सकता है दो महीने स्टॉक कंसोलिडेशन हो, हो सकता है छः महीने स्टॉक गिरे भी। तो ये सारे फेस देखता है स्टॉक। अगर आप देखोगे स्टॉक का ब्रॉड एनालिसिस करोगे, चार्ट पर देखोगे तो सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएंगी। तो इसलिए जब गिर रहा हो तो घबराने की ज़रूरत नहीं है और जब भाग रहा हो तो तब भी घबराने की ज़रूरत नहीं है। अपना व्यू क्लियर रखना है कि भाई मुझे ये स्टॉक पसंद है, ये वाला पेनी स्टॉक ट्राइडेंट है, ये मुझे पसंद है पेनी स्टॉक्स में, इसमें मैंने इतना पैसा लगा दिया है। अब अगर यहाँ से ये दुगना हो जाएगा तब भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं, और यहाँ से अगर नीचे भी चला जाएगा तो दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि मुझे काफ़ी पसंद था, मुझे फंडामेंटली मैंने इसकी एनालिसिस की है, मुझे काफ़ी बढ़िया इसकी कंपनी काफ़ी अच्छी लगी है, तो इसलिए मैंने इसमें इन्वेस्ट किया। तो इस तरीके से आपको व्यू बनाना है अपना किसी भी कंपनी में।
रातों रात आपके व्यू चेंज हो जाते हैं। जिस दिन भाई लोअर सर्किट लगने लगे उस दिन ख़राब हो जाती है, जिस दिन अपर सर्किट लगने लगे उस दिन कहते हो इससे तो बढ़िया कोई कंपनी नहीं, लगातार भाग रहा है ये तो। तो ये ऐसे व्यू चेंज नहीं करने हैं। अगर शॉर्ट टर्म के लिए लिया है तो अपने जब भी प्रॉफिट हो जाए तो निकल जाओ, लॉन्ग टर्म के लिए लिया फिर ये नहीं सोचना कि आज गिर रहा है और कल भाग रहा है। और मोमेंटम चेस कभी नहीं करना है। मैं आपको कहता हूँ ऊपर आप फिफ्टी टू वीक हाई के आसपास ले लेते हो, फिर उसके बाद कहते हो अब क्या करें, तो भाई फिफ्टी टू वीक हाई के आसपास लोगे तो वहाँ पर रिस्क रहता है हमेशा मोमेंटम चेस करते हुए। स्टॉक में खरीदारी जब भी करते हैं जब नीचे सपोर्ट के आसपास आता है, बाकी नीचे उसके आता है तो और हम खरीदारी करते हैं, आपको पता ही होगा, ये हमारा तरीका है। अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं चार्ट पर। तो टेक्निकली देखोगे तो हायर हाई हायर लो इसका जो चार्ट पैटर्न है आप देखोगे जब भी क्वार्टर के इसके रिजल्ट आए तब ये स्टॉक भागा है, फिर कंसोलेशन हुआ है, फिर भागा है और फिर कंसोलेशन हुआ है, फिर भागा है। तो यहाँ पर एक रूमर्स भी थे थोड़े दिनों पहले कि वन रेशियो वन में इसमें बोनस आ रहा है, पर उसकी वजह से लगातार इसमें स्टॉक में अपर सर्किट लगे, लेकिन ऐसी ऐसी कोई ऑफिशियली ऐसी खबर थी नहीं। अभी लगातार लोअर सर्किट लग रहे हैं, तो आपको क्या करना है देखो आ, मैं तो देखो अगर मुझसे पूछोगे तो मैं थोड़ा सा वेट करूंगा नई एंट्री के लिए। आ, और अगर पहले से आपने नीचे के प्राइसेस में खरीद रखा है तो ये छोट गिरावटों का मतलब जो भी गिरावट आई छोटी, मतलब ऐसा नहीं कि अभी यहाँ से गिरता ही चला जाएगा बिल्कुल जीरो हो जाएगा, तो ऐसा नहीं होने वाला। और जल्दी मुझे लग रहा है कि ये बाउंस बैक करेगा। और जिस तरीके का अगर टेक्निकली देखोगे तो भाई काफ़ी ज़्यादा ओवर वैल्यूड तो है ही, तो वहाँ पर गिरावट आनी थी, वहाँ पर प्रॉफिट बुकिंग आनी थी। लेकिन अगर इसका चार्ट पैटर्न देखोगे तो हायर हाई हायर लो बना रहा है, तो दोबारा तो ये लो पे अपने नहीं जाने वाला। चालीस रुपये के आसपास जो सपोर्ट था, जो इसका सपोर्ट है, अगर जाएगा तो वेल एंड गुड, तो वहाँ पर और आपके पास मौका आ सकता है। और अगर नहीं, अगर वहाँ पर आएगा तो हो सकता है पैंतालीस रुपये के आसपास से यहाँ पर लोअर सर्किट ख़त्म हो जाए और यहाँ से फिर अपर सर्किट लगने लगे। तो ये आ, सारे मेरे व्यू हैं इसके ऊपर, ऐसा नहीं है हो सकता है भाई ना यहाँ से और लग जाए लोअर सर्किट, लेकिन जो मेरे व्यू हैं मैं उसको आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, होने को कुछ भी हो सकता है। और जो मुझे लगता है टेक्निकली चार्ट पे वो मैंने आपके साथ डिस्कस किया है, इसीलिए। और मोमेंटम चेस कभी करता नहीं हूँ मैं, आपको पता है, इसलिए नीचे का वेट कर रहा हूँ मैं। अगर नीचे आएगा तब आपके लिए बाइंग लेवल डिस्कस होगा, नीचे चालीस रुपये के आसपास या इवन यहाँ पर कहीं बेस बनाता है तब नया बाइंग लेवल डिस्कस होगा। आएगा तो वेल एंड गुड, नहीं आएगा तो नहीं जा रहा मैं इसके पीछे। ऐसा नहीं कि मैं इसके पीछे जाऊंगा कि यहीं पे बस खरीद लूँ, पता नहीं दोबारा मौका मिले ना मिले। मुझे पता है कि सूनर और लेटर कोई सा भी स्टॉक को मौका मिल जाता है, चाहे वो टाटा का हो, चाहे वो अंबानी का हो, चाहे वो अडानी का हो, चाहे वो कोई सा भी स्टॉक हो, मौका मिल जाता है। तो जब मौका आएगा उस समय ज़रूर हम चौका मारते हैं। और यही मेरे व्यू हैं। ऊपर मोमेंटम चेस करते हुए खरीद लिया तो पैनिक होने की जरूरत नहीं है, नीचे आप एवरेजिंग कर सकते हैं, फिर उसके बाद जब ऊपर जाए तो प्रॉफिट बुक कर लेना। और लॉन्ग टर्म के लिए लिया था तो फिर कोई दिक्कत ही नहीं है, फिर आप अपने साइकोलॉजी को कंट्रोल करना है, बाकी कुछ नहीं है। यही चीज़ें हैं stock market में और यही मेरे व्यू हैं, बाकी आपकी मर्जी है, आपका पैसा है, फाइनेंशियल एडवाइजर पूछ सकते हो, अपना एक व्यू बना सकते हो, सुननी सबकी करनी अपनी है। चैनल पर नया तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो दूसरा शेयर कर देना। जय हिंद दोस्तों।